चलो देखो क्वेश्चन नंबर 23 कर लेते हैं। दो क्लास रह गया मैक्सिमम, आज की क्लास और एक क्लास रह जाएगा कौन सा, इसका रिवैल्यूएशन का। ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे new chapter branch that is, ठीक है। क्या कहता है क्वेश्चन में देखिए, कहता है ऑन फर्स्ट अप्रैल 2016 the new plant was purchase rupees eighty thousand rupees का। यानी सर इन्होंने 1 अप्रैल 2016 में एक एम वन नाम दे देते हैं, प्लांट है ना, पी वन दे दो, एम वन दे दो, कितने का खरीद लिया सर? इन्होंने खरीद लिया 80,000 का। आगे पढ़ते हैं क्या कहता है, फर्दर सम एंड, एंड के बाद ना हमेशा याद रखना सेंटेंस बदल जाता है या फुल स्टॉप के बाद। कहता है further some 4000 word spent on installation, यानी इसी के ऊपर हमने स्पेंड किए हैं और कितने स्पेंड कर दिए हमने, 4000। आगे देखते हैं कंटिन्यू में क्या कहता है। वॉज इंस्टॉलेशन फर्स्ट अक्टूबर 18 को अनदर प्लांट मशीनरी खरीदा है हमने, फर्स्ट अक्टूबर 2018, तो मान लेते हैं 1 अक्टूबर एक दस दो हजार अठारह, एम टू नाम दे देते हैं, मशीनरी नंबर 2 खरीद लिया। कितने का खरीदा? 50,000 का खरीदा। आगे क्वेश्चन में कहता है ड्यू टू एन एक्सीडेंट 31 जनवरी 2019, यानी जो ये वाला मशीनरी फर्स्ट मशीनरी की बात कर रहा है, the first plant totally destroyed was sold rupees two thousand rupees only. कहता है कि भाई 31 जनवरी 2019 में, यानी ये इस वाले प्लांट की बात कर रहा है कि 31 जनवरी 31/1/2019 में एक घटना घटी और उस घटना के अंदर क्या हुआ, ये प्लांट पूरी तरीके से डिस्ट्रॉयड मतलब बर्बाद हो गया और उसमें हम इसको स्क्रैप जो भी कह लो, इसको हमने 2000 में भाई फाइनली बेच के ख़त्म कर दिया है। यानी एक तरीके से इस रेट पे हमने इस प्लांट को सोल्ड करा है एम वन को, ये बात बोल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आगे देखते हैं सर। आगे कहता है ऑन 21/4/2019 second hand plant was purchase rupees 60,000। अब देखना इसमें डेट देखना 21/4, अभी तक ऐसा डेट नहीं आया क्वेश्चन में, या तो एक तारीख या तो क्या कह रहा है 21/4 को हमने एक सेकंड हैंड प्लांट खरीदा है, दैट इज 21/4/2019 में, और ये एम थ्री है। अब देखते हैं आगे क्या पता रिपेयर वगैरह करवाया हो, पुट टू यूज कब हो। फर्दर सम 10,000 स्पेंड, इसके ऊपर हमने फिर से स्पेंड कर दिया। और ये वाला जो प्लांट खरीदा था हमने वो खरीदा था कितने का सर, सेकंड हैंड प्लांट 60 का, और इसके ऊपर मैंने स्पेंड कर दिए 10,000।
Being same use and from, इसको हम यूजेबल बना पाए कब से, 15/5/2019 से। And depreciation has been provide 10% straight line basis. यानी सर इसको हमने यूसेज पता है कब से किया, यूसेज 15/5 से स्टार्ट किया, तो पुट टू यूज 15/5/2019 है, तो हम 15/5/2019 से स्टार्ट करेंगे। It was practice the provide depreciation your all acquisition. कहता है कि एस एल एम मेथड है, लेकिन एक बात और ध्यान रखना है, इट वॉज प्रैक्टिस, जब कभी भी प्रैक्टिस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है तो मतलब अकाउंटिंग से होता है कि जब कभी भी आप अकाउंटिंग करोगे तो क्या करेगा, depreciation for full year on all acquisition, depreciation पूरा का पूरा साल लगाया जाएगा सारे एक्विजिशन पे, made any time during the any year. कहता है भाई जब भी आप मशीनरी को खरीदोगे, चाहे आप 31 मार्च को खरीदिए, चाहे आप अप्रैल में खरीदिए, कभी भी खरीदिए, उस पर डेप्रीशिएशन पूरे साल का लगेगा। तो ये टेंशन तो हो गई खत्म। इसने 15/5 को खरीदा है तो डेप्रीशिएशन जो लगेगा वो पूरे साल का लगना है जिस साल खरीदा गया है। पहले ये लाइन देखिए, समझ में आया आपको, ठीक है। एंड आगे क्या कहते हैं, any during the year, any year and ignore depreciation on item sold dispose of during the year. और अगर कोई मशीनरी आपका बेचा जा रहा है जिस साल, उस साल डेप्रीशिएशन मत लगाना। इसने दो बातें बोली हैं। नंबर वन, अगर जिस साल आप मशीनरी को खरीदेंगे उस साल डेप्रीशिएशन पूरे साल का लगाना, चाहे कभी भी खरीदा हो। दूसरा, आप अगर बेचोगे तो उस साल आप कभी भी बेचोगे उस पर डेप्रीशिएशन मत लगाना। None of the assets were insured, किसी एसेट्स का इंश्योरेंस वगैरह का कोई पंगा नहीं है, वो इससे रिलेटेड बात कर रहा है। The account are close annually 31 मार्च को होगा। First April it was decide to follow the rate depreciation 10%, और फर्स्ट अप्रैल को इन्होंने डिसाइड किया कि भैया हमारा रेट क्या हो जाएगा 2019, यानी <clears throat> इस मशीनरी के बिकने के ठीक बाद इन्होंने फैसला किया कि सर हम अपना रेट डब्ल्यूडीवी कर देंगे और वो भी 20%। मेथड चेंज हो गया, diminishing balance method, prospective effect. और मैंने बताया था रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है बैक से और प्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है अब आगे से हम ये मेथड लगाएँगे। तो अब हमारा सारा का सारा प्रोस्पेक्टिव मेथड पे ही चलेगा। एक बार चेक कर लीजिए फिर से आप, मेरे सामने तो क्लियर शो हो रहा है, देख लीजिए वॉइस क्लियर है नहीं बता दीजिएगा, ठीक है। It was decided 20% diminishing balance prospective effect, existing item plant required. कहता है एक तो प्लांट अकाउंट बनाना है, एक प्रोविजन बनाना है। यानी ये वाला क्वेश्चन जो हो गया ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि इसके अंदर दो कॉन्सेप्ट को मिला दिया गया है। इसके अंदर क्या-क्या मिल गया, चेंज मेथड भी आ गया और प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन भी आ गया। पहले पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया, एक बार देख लो आप।
पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया, देखिए क्लियर है। अब इसके वर्किंग नोट को कर दें एक बार। सर वर्किंग नोट में सबसे पहले इसके ऊपर डेप्रीशिएशन लगना है पूरे साल का, दैट इज इकतीस तीन दो हजार सत्रह, ठीक है। कहां से कहां तक का अकाउंट बनाना है इस क्वेश्चन में, बस इसने ये बोला थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बीस तक बोल दिया वैसे लास्ट में, लेकिन कई बार ऐसा होता है मान लो ये लाइन नहीं देता आपको, सपोज करो ये लाइन आपको देता ही नहीं, मैं यहां से इरेज कर देता हूं, तब कैसे पता करते हैं आप? जो लास्ट डेट पे ट्रांजैक्शन हुआ उसको कंप्लीट कर दो। तो जैसे अप्रैल कंप्लीट करना है तो इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक कंप्लीट कर देंगे। समझ में आई बात? ये चीज आप ध्यान रखना। चलिए सर, अब डेप्रिसिएशन रेट अभी एसएलएम चल रहा है, क्योंकि एसएलएम का रेट दस परसेंट दे रखा था तो दस परसेंट लगेगा। तो पहले हमारा मशीनरी कितने का हो गया सर? एटी फोर थाउजेंड, और इसके ऊपर लग जाएगा एटी फोर हंड्रेड का। पहला साल कंप्लीट सेवेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड, सेवेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड। ये डेट जो आ गई ना हमारी एक चार दो हजार सत्रह, इसके बाद इकतीस तीन दो हजार अठारह, क्योंकि एसएलएम है तो फिर से क्या लगेगा एटी फोर हंड्रेड है ना, eighty four hundred, sixty seven two hundred. उसके बाद ये डेट आ गया एक चार दो हजार अठारह, इसके बाद आएगा इकतीस तीन दो हजार उन्नीस। लेकिन सावधानी रखनी है कि सर ये मशीनरी तो बिक गया है, समझ रहे हो बात, ये इसी साल मशीनरी बिका है। और क्वेश्चन क्या कहता है भैया, अगर बिक रहा है तो आपका भले ही इकतीस एक है, लेकिन आपको इस सिचुएशन में डेप्रीशिएशन इसके ऊपर चार्ज करना है या नहीं करना है? नहीं करना है डेप्रीशिएशन। तो इसका मतलब ये सड़सठ दो सौ का ही रहा है, और इसको कितने में बेच दिया आपने? दो हजार का। नाव हमारा फुल्ली पैंसठ हजार दो सौ का क्या हो गया, नुकसान हो गया, पैंसठ हजार दो सौ का नुकसान हो गया, पैंसठ हजार दो सौ का ये आ गया हमारा लॉस। पहली मशीनरी का काम डन हो गया। ये क्या है हमारा सोल्ड है, हमने बेच दिया। ये क्या है, सोल्ड है, समझे। अब अगर आगे की बात करें हम इसके ऊपर डेप्रिसिएशन की, तो कब लगाएंगे हम सर? इकतीस तीन दो हजार उन्नीस को डेप्रिसिएशन लगेगा, छह महीने का लगेगा तो दैट इज पच्चीस सौ, छह महीने का दस परसेंट के हिसाब से पच्चीस सौ, तो सैंतालीस हजार पांच सौ। ये डेट आ गया एक चार दो हजार उन्नीस। अब क्या आएगा सर, इकतीस तीन दो हजार बीस, लेकिन मेथड हो गया चेंज। कब मेथड चेंज हुआ क्वेश्चन में, एक अप्रैल उन्नीस को ही इसने फैसला ले लिया। तो जब मेथड हो गया चेंज तो अब लगेगा twenty percent as per W D V, तो सैंतालीस पांच सौ पे twenty percent, that is ninety five hundred, ninety five hundred, तो माइनस कर देंगे थर्टी एट थाउजेंड। ये इसका वर्किंग नोट हो गया। चलिए इसका भी कर लेते हैं। ये आ गया एक चार दो हजार, सॉरी डेट तो पहले गिवन ही है। डेप्रीशिएशन लगना है इकतीस तीन दो हजार बीस में। सर कितना लगेगा? पूरे साल का लगेगा, और क्योंकि ये 19 अप्रैल में खरीदा गया है, 19 ईयर में है, तो इस साल तो मेथड क्या हो गया? चेंज। तो दैट इज डेप्रीशिएशन कितना लग जाएगा? चौदह हजार। तो सत्तर हजार माइनस में चौदह हजार, तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज यहाँ पे आ जाएगा। बताइए क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, चलिए अब इसी को क्या करना है हमें, सिंपली पोस्टिंग करना है। चेंज मेथड वगैरह हो गया, पोस्टिंग करेंगे हम प्रोविजन के अंदर। सर पोस्टिंग देख लेते हैं कैसे करना है। कितने साल का बनेगा? दो से तीन साल का है, फटाफट बन जाना है। ये बना लिया मशीनरी अकाउंट, इधर आएगा डेट, इधर particular amount, date, particular amount, ये आ गया हमारा, बाद में लिख लेते हैं इसका नाम। एक और अकाउंट बनाना है, दैट इज हमें कौन सा अकाउंट बनाना है सर? एक और अकाउंट बना लिया, ये लो, दैट इज पीएफडी यानी प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। एक और अकाउंट कौन सा बनाना है? ये वाला है हमारा प्लांट अकाउंट या प्लांट अकाउंट। चलिए अब सबसे पहले जैसे जैसे काम हुआ है वो करते जाएंगे। आपने सबसे पहले देखो मशीनरी कब खरीदा है, एक चार को। कितने का खरीदा है सर? एक चार को एटी फोर थाउजेंड। तो पहले हम एक चार को मशीनरी खरीद लेते हैं। तो मशीनरी खरीदेंगे एक चार को, टू थाउजेंड क्या था सिक्सटीन में, टू बैंक से खरीदेंगे, और ये आ गया हमारा एटी फोर थाउजेंड। आप यहाँ ब्रैकेट में परचेज लिखना चाहते हैं लिखिए, अदरवाइज जरूरत नहीं है। सर इसके बाद हम चेक करते हैं सर एम टू क्या इसी टाइम खरीदा है हमने? एम टू, एम टू अठारह में खरीदा है, ये उन्नीस में, तो इस टाइम खरीदने का सवाल ही नहीं होता। अब इसके ऊपर डेप्रीशिएशन लगाया जाएगा, उसके लिए एक स्पेशल अकाउंट है, दैट इज ये कब लगेगा सर? इकतीस तीन दो हजार सत्रह, by depreciation, by depreciation. Sir कितने आ गए थे? एटी फोर हंड्रेड, मुझे याद है तो मैंने लिख लिया। अब बस अकाउंटिंग का बैलेंसिंग करना है हमें।
अकाउंटिंग का बैलेंसिंग कर लेते हैं। ये आ जाएगा हमारा एटी फोर हंड्रेड और ये भी आ गया एटी फोर हंड्रेड और इस साइड आएगा to balance balance C D eighty four hundred. इसका जो डेट आएगा सेम आएगा इकतीस तीन सत्रह। अब एक चार सत्रह को आ जाएगा by balance balance C D, sorry B D, B D और ये आ गया एटी फोर हंड्रेड। चलिए इसको भी बैलेंसिंग कर देते हैं, ये भी बैलेंसिंग हो जाएगा eighty four thousand, eighty four thousand by balance C D eighty four thousand और इसका जो डेट आएगा दैट इज इकतीस तीन सत्रह। अब एक चार सत्रह को क्या करेंगे, to balance B D that is आपका आ गया एटी फोर थाउजेंड। ठीक है, अब चेक करते हैं क्या सेकंड मशीनरी खरीदा है, एक दस अठारह को खरीदा है, जबकि सत्रह के बाद इकतीस मार्च सत्रह को ईयर एंड हो जाएगा, तो ये तो अगले साल आ गया और वो भी अगले साल, तो सेकंड ईयर भी हमने कोई मशीनरी नहीं खरीदा है। तो इसका मतलब सर इकतीस तीन अठारह में सबसे पहले तो dep लगेगा, क्योंकि एस एल एम चल रहा है तो डेप्रीशिएशन सेम रहेगा, बाय डेप्रीशिएशन आ जाएगा नंबर वन पे एटी फोर हंड्रेड और ये डेट है इकतीस तीन अठारह। ठीक है, फिर से वही प्रोसेस कंप्लीट कर देते हैं टोटलिंग वाला, सोलह हजार आठ सौ, सोलह हजार आठ सौ और यहाँ आ जाएगा to balance, to balance C D that is सोलह हजार आठ सौ और ये आ गया इकतीस तीन अठारह। अब एक चार अठारह, देखो क्वेश्चन कितना सिंपल है ये, बस इसमें ना यही दिक्कत है कि फॉर्मेटिंग हमें बहुत सारा करना पड़ जाता है, इसलिए थोड़े से हमें लेंदी लगता है ये देखने में। चलिए अब इसका भी देखो काम करना होगा, करा कुछ नहीं हमने, बस टोटल ही तो किया है, लेकिन देखो कितना सारा काम बढ़ जाता है इसमें करने में। Eighty four thousand, eighty four thousand, eighty four thousand और यहाँ आ जाएगा बाय बैलेंस सी डी, ये डेटेड होगा इकतीस तीन अठारह।
इस डेट को मैंने पहले डाल दिया, हटा दिया। अब आ जाएगा हमारा एक चार उन्नीस टू बैलेंस बीडी। इस साल मशीनरी खरीदा गया है और इस साल बेचा भी गया है, ये ध्यान रखिएगा। तो सर इस साल मशीनरी जो खरीदा गया वो पचास हजार दो हजार अठारह में, दो हजार अठारह में कब सर? एक दस, एक दस दो हजार उन्नीस है, सॉरी अठारह नहीं है, उन्नीस है अठारह है, तो, तो ये गड़बड़ तो नहीं हो गया। हम एक चार उन्नीस पे आ गए, सत्रह से गलत लिख दिया, ये अठारह आएगा, ये अठारह आएगा, ठीक है। एक दस अठारह में खरीदा, किस नाम से? टू बैंक। कितने का खरीदा? फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। नाउ जो थर्ड है वो तो नेक्स्ट ईयर खरीदा है। अब हमें डेप्रीशिएशन का करना है, तो सबसे पहले डेप्रीशिएशन दूसरे वाले पे तो लगेगा ही लगेगा। कब लगेगा? इकतीस तीन। अब देखो मैंने एक वर्किंग नोट में मिस्टेक किया, आप लोगों ने ध्यान भी नहीं दिया। मैंने इस पे डेप्रीशिएशन कितना लगाया है? छह महीने का, जबकि लॉ क्या कह रहा था, रूल क्या कह रहा था, पूरे साल का लगेगा, ठीक है ना। तो ये जो छोटी छोटी मिस्टेक्स है आप एग्जाम में कई बार कर देते हो। तो हमें यहाँ पे लगाना है डेप्रीशिएशन, यानी पूरे पांच हजार रुपए। समझ में आया ये क्या करा मैंने? इसके बाद आपका नाइन थाउजेंड आएगा और फिर क्या आ गया हमारा नाइन थाउजेंड माइनस करने के बाद दस पैंतालीस पैंतीस छत्तीस हजार, ठीक है। तो चलिए इस पे भी dep लगा देते हैं। तो इस पे dep लगेगा, dep नंबर टू पे इकतीस तीन दो हजार उन्नीस हो जाएगा। अब ये उन्नीस बाय डेप्रीशिएशन नंबर टू कितने लग गए? पांच हजार। क्या डेप्रीशिएशन नंबर वन पे भी लगेगा? जवाब नहीं है, क्योंकि उसे हमने बेच दिया है। अब हमें क्या करना है, ध्यान दीजिए। जब कभी भी कोई एसेट्स हम बेचते हैं, जब भी कोई एसेट्स बेचेंगे तो सबसे पहले इस वाले में से उसका डेप्रिसिएशन निकाल के बाहर करना है। अब इसमें से डेप्रिसिएशन निकाल के बाहर करने के लिए हम यूज करेंगे टू मशीनरी अकाउंट। हमने ऊपर कौन सा प्लांट बनाया तो प्लांट अकाउंट यूज करना है, प्लांट। और इसमें से कितना कब डेप्रिसिएशन जिस दिन बेचा गया, बेचा कब गया इकतीस, ये ऐसा नहीं कि एक चार ही लिख देना, बेचा कब गया इकतीस एक दो हजार उन्नीस, ठीक है। अब जो मशीनरी बिका है उसका टोटल dep कितना है, तो दैट इज उसका टोटल dep देखोगे तो आएगा सोलह हजार आठ सौ, और इसको यहां पे दिखा देंगे हम बाय पीएफडी यानी प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। कितने दिखा दिए सोलह हजार आठ सौ। डेट क्या आ गया इकतीस बारह, बारह था एक था, एक उन्नीस। अब हमने कितने का बेचा है वो भी दिखा देंगे बाय बैंक से। बैंक से कितने का बेच दिया? दो हजार, ये सोल्ड कर दिया हमने, ठीक है। अब इस पे प्रॉफिट एंड लॉस, लॉस है तो बाय में आ जाएगा, बाय प्रॉफिट एंड लॉस, और ये हमारा लॉस है। कितने आ गया था हमारा? पैंसठ हजार दो सौ का नुकसान आया था, ठीक है। ये डेट आ जाएगा इकतीस एक उन्नीस और ये भी डेट इकतीस एक उन्नीस। डेट का भी बहुत खासा ध्यान रखना है, नहीं तो आपके मार्क्स नहीं मिलेंगे एग्जाम में। अब भाई एम टू भी हो गया डेप्रिसिएशन, एम वन को बेच दिया हमने, अब बस टोटलिंग का प्रोसेस रह गया क्योंकि एम थ्री तो नेक्स्ट ईयर आएगा। आठ और पाँच तेरह, वन थर्टी फोर, और इधर भी आ जाएगा one thirty four by balance C D. Now इसमें से जब माइनस करेंगे तो आंसर आएगा हमारा फिफ्टी थाउजेंड, ये आएगा इकतीस तीन उन्नीस, ठीक है। अब यहाँ पे भी डिप्रिसिएशन निकाल लो, सोलह और पाँच इक्कीस आठ सौ और इक्कीस आठ सौ, और जब डिफरेंस निकालोगे तो आएगा पाँच हजार, और इसके आगे लिखेंगे to balance C D, that is हमारा इकतीस तीन उन्नीस। और अब आ गया लास्ट ईयर है एक चार उन्नीस, बाय बैलेंस बी डी फाइव थाउजेंड। चलिए एक चार उन्नीस to balance B D five thousand. अगर हम देखें अब एम थ्री भी अब ले लिया गया है, कब ले लिया गया है इसको, लेकिन पंद्रह पाँच दो हजार उन्नीस से इसको यूज में लाया गया, तो फर्क नहीं पड़ता जिस दिन लिया है वो डेट लिखेंगे, दैट इज इक्कीस चार उन्नीस को लिया है हमने, तो यहाँ पे आएगा इक्कीस चार उन्नीस टू बैंक। कितने का खरीदा सर ये, आप देखेंगे इस पे सारा का सारा अगर हम हिसाब किताब लगाएं तो सत्तर हजार का बनता है, है ना, तो ये सत्तर हजार का आ गया, ऐड हो गया। चलिए अब हम बेचा तो है नहीं, अब डेप्रिसिएशन लगाने का काम करें तो सर इकतीस तीन बीस में एक डेप्रिसिएशन लगेगा, डेप्रिसिएशन नंबर दूसरे वाले मशीनरी पे, पहला वाला तो बिक चुका है, और एक डेप्रिसिएशन लगेगा जो तीसरा खरीदा है तीसरे वाले पे, तो दूसरे वाले पे मैं मुझे याद है नौ हजार और तीसरे वाले पे भी मुझे याद है चौदह हजार, जो कि आपने पीछे लगाया था, ये देखिए दूसरे वाले पे नौ हजार और तीसरे वाले पे चौदह हजार। इस वाले का तो काम ही खत्म हो गया सर, ये तो बिक चुका है हमारा मशीनरी, है ना। चलिए अब हमें बस टोटलिंग का प्रोसेस करना है और कुछ भी नहीं।
दैट इज, आप देखोगे ना तो क्वेश्चन पढ़ने में और काफी सारे टर्म्स गिवन थे और देखने में थोड़ा सा डरावना लगेगा, क्वेश्चन पेपर में पूरा एक पेज ले जाएगा ये, ठीक है, तो कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, लेकिन सॉल्यूशन देखो कितना आसान है इसका। और ये सवाल आपके एग्जाम में 19 नंबर का पूछा जाएगा, जो कि सॉल्यूशन इजी है। तो मेरा मानना है कि सिंपल वाला जो डिप्रिसिएशन है ना, उससे कहीं ज्यादा आसान हो जाता है हमारा ये वाला मेथड। कौन से वाला? प्रोविजन वाला। और ये 1-2 साल का ही आता है, इसमें 3 साल का दे रखा है बस, बाकी 1-2 साल का ही आता है। एक बीस, एक बीस, और बाई साइड में आ जाएगा by balance CD, that is 120, और ये आ गया 31/3/2020। सेम यहाँ पे आ जाएगा हमारा 28,000, और यहाँ भी आ गया हमारा 28,000। इस साइड आ जाएगा to balance C D 28,000, और डेट आ गया 31/3/2020। एक लास्ट में बैलेंस बीडी बना के छोड़ना होता है, जैसे हमने सीडी कर दिया, इसको नीचे स्पेस नहीं है तो बीडी बना के बस ब्रॉड डाउन बना के छोड़ दोगे। तो ये था हमारा ओवरऑल क्वेश्चन नंबर कौन सा था सर? ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन, अ, 23, ठीक है। इसके बाद मैंने कौन सा छुड़वाया था बताओ फटाफट। ये हो गया, ये तो चलो 21 है, ये भी हो गया, 16, 16 हो गया था ना सर? हाँ, एक बार, एक बार ना आप सभी एक काम करना, मैं बता देता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि बार-बार मुझे देखना पड़ता है और उससे क्या होता है थोड़ा सा समय खराब होता है, हमारा टाइम खराब होता है। मैं एक बार बता देता हूँ करना क्या है आगे चल के हमें। देखिए एक इंडेक्स बनाना है आपने। सर इंडेक्स क्या बनाना है और कैसे, आपको एग्जाम में भी हेल्प करेगा ये। आप रजिस्टर पे बनाओगे सबसे पहले चैप्टर का नाम दैट इज डेप्रिसिएशन, है ना। और डेप्रिसिएशन में आप कितने क्वेश्चन है टोटल, मेरे ख्याल 37 है, कितने हैं? हाँ लास्ट क्वेश्चन देखो, 31 है। तो देखो 31 क्वेश्चन है और आपको क्या करना है इसको, वेरी सिंपल, ऐसे दो लाइन खींचना है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर लिख लेना है ठीक है, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एग्जाम्पल के तौर पे आपको कितने तक लाइन खींचने होंगे यहाँ पे, थर्टी वन। जितने हो गए उसके ऊपर डन लिख लेना है आपने, और जिस पे डाउट है उसके आगे डाउट लिख लेना है। ठीक है, तो पूरे इकतीस तक के क्वेश्चंस के आपको इसके इंडेक्स बनाने हैं, जिससे फायदा क्या मिलेगा, मुझे पता रहेगा सर ये वाला नहीं कराया, डायरेक्टली मैं वो करा दूँगा, जो डाउट होगा वो डाउट हो जाएगा। ठीक है, नहीं तो अभी मुझे देखना पड़ता है कि भाई क्वेश्चन आगे पीछे करके कराता हूँ तो दिक्कत हो जाती है। अभी हमने ये क्वेश्चन करा, इसको एक बार नोट करिए। सर सेकंड मशीनरी पे dep नौ हजार कैसे आया? पवन सेकंड मशीनरी पे dep जो नौ हजार रुपए है ना, दैट इज डब्ल्यू डी बी लगा है, ये लगा है हमारा इकतीस तीन दो हजार बीस और ये डब्ल्यू डी बी लगा है, डब्ल्यू डी बी के मेथड, मेथड चेंज हो गया यहाँ पे डब्ल्यू डी बी। सर जब तक मशीनरी टू सेल नहीं करते तब तक उसका डेप्रिसिएशन नेक्स्ट कैलकुलेट करते रहेंगे। नहीं, जब तक मशीनरी सेल नहीं करते कृष्णा, इसके अंदर ये रहता है कि हमें जो लास्ट ट्रांजैक्शन दे रखा है वहाँ तक हमें डेप्रिसिएशन लगाना है। अगर उसमें बीच में बिक गया तो उसके बाद तो उसमें डेप्रिसिएशन लगने का कोई सवाल ही नहीं है। चलिए फटाफट से एक बार इसको नोट करिए रजिस्टर के अंदर, आपके पास बुक है ही है।